Hello friends, welcome to my YouTube channel Ayurveda hacker. आज मैं आपको जीएससी रीवा के गर्ल्स हॉस्टल का टूर करवाऊंगी।
ये है रीवा के आयुर्वेदिक कॉलेज का गवर्नमेंट गर्ल्स हॉस्टल। आइए चलते हैं हॉस्टल के अंदर। ये रहा हमारा हॉस्टल और इसके सामने छोटा सा प्यारा सा गार्डन भी है। इसको काफ़ी मेंटेनेंस करके रखा जाता है। माली भैया भी आते हैं, प्रॉपर पानी दिया जाता है, घास बड़ी हो जाती है तो उसको भी साफ़ करके जाते हैं और हम लोग भी काफ़ी सफाई रखते हैं यहाँ पे, कचरा वचरा नहीं फैलाते हैं, आखिर है तो हमारा ही। और अ, हमारे हॉस्टल के पास में ही ना ओपीडी भी है। अब चलते हैं अंदर। इस पूरे हॉस्टल में ट्वेंटी एट रूम्स हैं और एक रूम में दो गर्ल्स को रखा जाता है और हमारे यहाँ एक सीनियर और एक जूनियर को साथ में रखते हैं। ये मेरी दोस्त है <laughs> दामिनी, इसको नहीं पता कि मैं वीडियो बना रही हूँ। अब चलते हैं मेरे रूम की तरफ। ये रहा मेरा छोटा सा आशियाना, जहाँ मैं अपनी लाइफ के साढ़े पाँच साल बिताने वाली हूँ। हम ट्वेंटी बैच के हैं और हमारा फर्स्ट बैच ऐसा है जो यहाँ पर शिफ्ट हुआ है, क्योंकि अभी ये नया नया बना है हॉस्टल, इसे बने एक डेढ़ साल ही हुआ है। ये रहा मेरे मैम का बेड और मेरी मैम की टेबल और उनकी चेयर। हमको यहाँ से एक टेबल और अलग-अलग पर्सनल चेयर्स मिली थी, लेकिन एक्स्ट्रा रखी थी टेबल, इसलिए हम लोग एक और ले आए रूम में, तो पर्सनल पर्सनल टेबल हो गई। ये रही मेरी टेबल और ये रही मेरी सेकंड ईयर की बुक्स। हमें काफ़ी स्पेस मिली है। मेरा रूम जो है इस हॉस्टल का सबसे बड़ा रूम है। देखिए टेबल में तीन ड्रॉर मिलती है, इसमें आप अपना कुछ भी सामान रख सकते हैं। अ, जैसा मैं बता रही थी कि ये मेरे पूरे हॉस्टल का सबसे बड़ा रूम है, बाकी सारे रूम जो हैं इससे छोटे हैं और बाकी सारे सेम साइज़ के हैं। ये रहा मेरा थोड़ा सा आर्ट एंड क्राफ्ट <laughs> मैं कभी-कभी कर लिया करती हूँ, मुझे काफ़ी इंटरेस्ट है। अ, ये चेयर मिलती है हमको, ये मुझे बहुत पसंद है क्योंकि यहाँ पे एकदम जैसे कॉलेज में बैठ के और मुझे डेस्क में बैठ के पढ़ना अच्छा लगता है, तो ये मस्त रहती है पढ़ने के लिए। और कूलर हम लोग खुद से ही लिए हैं, यहाँ से नहीं मिलता है। और पर्सनल अलमीरा भी मिलती है हम लोगों को और उसके ऊपर ना स्पेस भी रहती है कि आप अपने बैग और एक्स्ट्रा जो भी सामान है आप रख सकते हो। तो ये मेरी है अलमीरा। काफ़ी मैसी सा हो रहा है सब कुछ। <laughs> ये रही मेरी मैम की अलमीरा और ये रहा एप्रन। डेली कॉलेज पहन के जाना पड़ता है, इस वजह से हमने बाहर ही एप्रन रख दिया है कि मेरा और मेरी मैम का दोनों का बाहर ही रखते हैं हम लोग। और अभी ठंड चल रही है तो रूम हीटर भी रखा है। और ये हमारा छोटा सा मंदिर। और हमें बात ही अच्छी है यहाँ पर कि यहाँ पे दो स्विच बोर्ड दिए हुए हैं। मैंने अपना बेड भी वहीं पे लगा लिया है क्योंकि मुझे बहुत डर लगता है। एक बार मैं अपनी मोबाइल का बैक कैमरा तोड़ चुकी हूँ, इस वजह से मुझे काफ़ी डर लगता है, तो मैं वहीं पे रख के चार्ज कर लेती हूँ बेड पे ही। पर्सनली मुझे ये हॉस्टल बहुत पसंद है क्योंकि यहाँ का वेंटिलेशन बहुत अच्छा है। बड़ी-बड़ी विंडोज़ दी हुई हैं, मतलब जहाँ पे मेरा बेड है वहाँ पे भी और मैम के भी बेड के पास में, तो काफ़ी अच्छा लगता है। ये ये इसी साल मिले हैं मुझे मेडल्स। अभी गेम्स हुआ था हमारे यहाँ, तो एक मुझे मिला है पोस्टर मेकिंग में और एक गोल्ड मेडल मिला है क्रिकेट टीम, मतलब मैं भी थी उसमें। ये रहा हमारे मेस का खाना। आज बना है बैगन का भरता, मूंग की दाल, रोटी और चावल। और मैं बताती हूँ आपको कि हमारे यहाँ क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं। तो मैं वॉशरूम दिखाने जा रही हूँ अब। ये कॉरिडोर है हमारा, मैं फर्स्ट फ्लोर पे रहती हूँ। ये यहाँ, ये सामने से हमें कॉलेज दिखता है। सब अपने अपने रूम में है, कोई दिख ही नहीं रहा है। चलो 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 चलते हैं। काफ़ी दूर है मेरा रूम इस किनारे, तो वॉशरूम इस किनारे। ये रहा वॉशरूम, काफ़ी साफ़ रहता है वैसे सच बताऊँ तो। डेली दीदी भी आती हैं सफाई करने के लिए और डेली क्लीन होता है हमारा रूम भी और वॉशरूम भी। गीज़र भी है यहाँ पर, शावर भी है, सब कुछ है, मतलब सब बढ़िया रहता है यहाँ पे।
ये मैं अपने ही फ्रेंड के रूम में आ गई हूँ बिना बताए। ब्लॉग बन रहा है।
हेलो।
ये मेरी सीनियर है थर्ड ईयर की। ये देखो भाई कितना अच्छे से सजा के रखा है इन्होंने तो।
Thank you thank you thank you.
ये हमारी एक और मैम आ गई हैं।
Hello.
ये गरिमा है और ये आरज़ू है।
हेलो. ये मेरे सुख दुख के साथी।
आप इसके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसमें आयुर्वेद के बहुत सारी आ, बहुत सारी ट्रिक्स हैं और आप बहुत कुछ सीख सकते हैं इनके चैनल से।
ओके।
Thank you.
और इनके चैनल Ayurveda Hackers को सब, सब लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ज़्यादा से ज़्यादा करें।
ये।
Thank you so much.
ये हमारे गार्ड अंकल, हेलो अंकल। ये हमारी और हमारे हॉस्टल की देखभाल करते हैं। हमारे हॉस्टल में कैमरे भी लगे हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। ये हमारा मेस, यहाँ पे फ्रिज भी है, थोड़ा सा गंदा हो रहा है, खाना बनता है तो गंदा तो होगा ही। और ये रही चेयर्स, यहाँ पे डेस्क वगैरह लगी हुई हैं, बैठ के खाना खा सकते हैं, पर मोस्टली लोग अपने रूम में ही खाना प्रेफर करते हैं। टीवी भी लगा हुआ है, हम लोग कभी-कभी आते हैं यहाँ बिग बॉस देखने। और ये रात का व्यू, ये देखो काफ़ी अंधेरा है, लेकिन सामने से हमारा कॉलेज दिखाई देता है। और ये गार्डन प्यारा लगता है, काफ़ी प्यारा लगता है रात में। शाम को खाना खाने के बाद सब थोड़ा इकट्ठा होते हैं, कुछ लोग जिनको होना होता है, और फिर बातें शातें होती हैं और फिर हो गया, फिर अपने अपने रूम। आप प्लीज़ ज़रूर बताइएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और आपको जो भी जानना हो रीवा के एक आयुर्वेदिक कॉलेज के बारे में तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना।